हलो दोस्तों दिस इस आरो ही और आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि फोर्प्ले क्या है फोर्प्ले क्यी जरूरी है आज कर बहुत सारे लोग ना अलग अलग बातिय कर रहे हैं फोर्प्ले हाँ यह तो होता ही नहीं है यह तो जरूरी ही नहीं है किसने का that is not important आपको satisfaction चाहिए तो फोर्प्ले most important होती है इस वीडियो आपको बहुत सारी चीज़े पता चलेगी जो आपने कभी नहीं सोची होगी या फिर सुनी भी नहीं होगी कर बहुत सारी confusion आपकी दूर हो चाहिगी तो hashtag be bold के साथ इस वीडियो को boldly देखिए sexual relationship में जरूरी नहीं है कि सिर्फ आप sexual चीज़े ही करे sexual activity ही करे sexual activity एक पूरी process है जिसमें आपका poor play, sexual activity and outplay important है और यह तीन पार्ट होते हैं एक पूरी sexual relationship में और यह करने भी काफी important होते है otherwise क्या होगा क्या पंडल आपसे satisfied नहीं होगी यह male female दुनों के नहीं जरूरी है ऐस satisfaction के लिए four play करो ऐसा बल्कुल नहीं है four play male and female दोनों के लिए यानि की partner दोनों partner के लिए काफी जरूरी है संबंद बनाने या पर sex देना सिफ आपकी physical needs नहीं हो सकते that is your mental needs आपकी mental satisfaction भी उतनी ही important होती है ऐसा दिखा किया है कि बहुत सरे partner partners को इस चीजों के knowledge नहीं होने के वज़े से वो satisfied नहीं हो पाते है तो इस चीजों के knowledge जरूर रखने चाहिए तो four play में एक्टिविटी कैसी ह बहुत है सिंपल होने चाहिए वह तरीका जिससे आपकर पारना उत्तेजित हो या विर वो खुश हो महिला में हो सकता है कि आप उनके private parts दें लिकिंग सकें यसे साही चीजों करें जहां वो sensitive parts मेरी में भी वैसे ही चीजों होती है जो उनका sensitive area होता है कई बार यसे चीजों ह होती है कि आप इतना सोचते हूं उतनी बार आप नहीं कर पाते हैं तो अपने आपको टाइम देजिए जरूरी नहीं किसे penetration ही किया जाए penetration की timing जाबर से जादे करने के चक्कर नहीं four play करना भूल जाते हैं या पर नहीं भी करते हैं तो that is not important, four play is most important यह साथ doctor segment कहते हैं और यह करना भी काफे ज़रूरी है four play का तरीका यानि प्यार जताने का भी तरीका होना चाहिए जिसमें महिलाओ को यह लगए आपके female partner को यह लगए कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो जितना आप उनी प्यार करें कि वोगी है आपको प्यार करें कि आपका healthy relationship होगा सेख उसी टाइप से में में यह दिखा गया है कि प्यार की साथ-साथ ही आप अच्छे से और four play के साथ-साथ ही enjoy करते हो अपनी sexual relationship को sexual activity को उसके बाद sexual activity होती है then out play भी होता है को लगता है कि आप उनसे पस यूज कर देते ऐसे में आपका relationship strong नहीं होता है और mental satisfaction भी नहीं होती है तो वीडियो को सब्सक्राइब कि जोए thank you so much